Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai design. फ्रेंड्स, एक लोगों का कमेंट आया था जिनका आईडी का नाम है तेरे नाम ज़िंदगी। तो इनका ये कमेंट था कि आपने पहली वाली क्लास में बताया हुआ था कि हमें दो इंच पर से निशान डालना होता है जो फोर Tucks में चौथा वाला निशान, यानी कि जो armhole साइड लगता है, ठीक है। और इसके बाद एक कमेंट ये था कि आपने गोलाई जो पहली वाली क्लास में बताई थी वो दो इंच पर से बताई थी बैक पार्ट की और फ्रंट पार्ट की डेढ़ इंच पर। अब यहाँ पर मतलब अब जो आगे क्लासेस चल रही हैं उसमें मैं बता रही हूँ डेढ़ इंच पर बैक में और एक इंच फ्रंट में। तो वो मैं क्यों बता रही हूँ, ये मैं गलत बता रही हूँ या फिर किस वजह से बता रही हूँ, तो आज के इस वीडियो में सारा कुछ मैं आपको बताने वाली हूँ। तो बिल्कुल भी घबराने की बात नहीं है, क्योंकि वो मतलब सीख मेरे ही वीडियो से रही है, तो ऐसा तो नहीं है कि मैं किसी के कमेंट को इग्नोर करूँ, ऐसा मैं बिल्कुल भी नहीं करती हूँ। मैं सबके कमेंट का रिप्लाई करती हूँ। अगर जिसको वहाँ कमेंट पर समझ में नहीं आता है तो फिर मैं उनके लिए एक वीडियो बना के दे देती हूँ, ठीक है। तो अगर आपको भी कुछ भी पूछना है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो। तो देखो यहाँ पर हमने लिया हुआ है पेपर में, पेपर में आपको अच्छे से समझाऊंगी, क्लियर करूंगी। तो देखो यहाँ पर हम ले लेते हैं पेपर को, इस तरह से रख लेते हैं, ठीक है। तो ऐसे हमने रखा। रखने के बाद सबसे पहले हमें अपनी लंबाई निकालनी होती है। तो लंबाई कैसे निकालना होता है ये तो आपको मैंने बहुत सारी वीडियो में बता दिया है, आपको शायद वहाँ पर कंफ्यूजन नहीं हुआ होगा तो आपने कमेंट नहीं किया, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पर सारा कुछ शुरुआत से बताती चलती हूँ, ठीक है। तो देखो यहाँ पर इसकी लेंथ लेनी है, जितना भी आपको ब्लाउज तैयार रखना है। जैसे आप सिंपल ब्लाउज फोर Tucks वाला ब्लाउज बना रहे हो तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर जितनी भी लंबाई है आपकी बैक पार्ट में हमें लेना होता है डेढ़ इंच प्लस करके, और फ्रंट पार्ट में हमें लेना होता है दो इंच प्लस करके, क्योंकि फ्रंट पार्ट में हम जब Tucks डालते हैं वहाँ पर हमारा हाफ इंच एक्स्ट्रा चला जाता है अगर हम बिना बेल्ट वाला ब्लाउज बना रहे हैं तब, ठीक है। तो मान लो यहाँ पर आपको चौदह इंच का ब्लाउज तैयार रखना है तो हम दो इंच फ्रंट पार्ट में प्लस करके लेंगे तो कितना आएगा हमारा सोलह इंच। तो इस तरह से यहाँ पर हम सोलह इंच लंबाई ले लिया और बस यहाँ तक एक लाइन ड्रॉ कर लेना है। तो ये हमारी पूरी लंबाई निकल चुकी है। तो अब ये लंबाई डालने के बाद हम यहाँ पर अपने गले का नाप डालें। तो ये हम लेंगे अपना ढाई इंच, ठीक है। जैसे हम गला नॉर्मल लेते हैं वैसे ही हमने ढाई इंच लिया। और इसकी लेंथ कितनी रखनी है, तो लेंथ हमको रखनी है जितना भी गला तैयार रखना है उसमें से हाफ इंच प्लस करके इस तरह से ये हमने साढ़े छः इंच पर निशान लगा लिया। तो ये हमारा छः इंच का गला बनके तैयार होगा। इधर साइड हाफ इंच पर निशान लगाना है और गोलाई कर लेना है। तो ये हमारा गला कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर हम शोल्डर के लिए निशान लगाते हैं तो कपड़े के बंद भाग से हम पाँच इंच पर नॉर्मल लगाते हैं, और अगर आपको थोड़ा ज़्यादा शोल्डर पसंद है तो आप हाफ इंच यहाँ पर प्लस कर सकते हो। अब इसके बाद नीचे की साइड हमें अपना armhole लेना है। तो armhole हमारा जितना कितना आएगा, साढ़े छः इंच आएगा। तो इसके लिए साइज के अकॉर्डिंग लगता है armhole. तो मैंने इसका एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है बहुत ही डिटेल में, तो अगर आपको नहीं मिला है तो कमेंट करके मुझसे लिंक मांग सकते हो, ठीक है। अगर आप चैनल पे चेक करोगे तो आपको वो वीडियो मिल जाएगी, प्लेलिस्ट में भी पड़ी हुई है।
अब हम इसको इस तरह से लाइन ड्रॉ कर देंगे। तो ये लाइन हमारी कितनी जाएगी, फिटिंग के अकॉर्डिंग जाती है। तो यहाँ पर जैसे बत्तीस साइज का ब्लाउज बना रहे हैं तो बत्तीस को हम चार से डिवाइड करेंगे, जो भी साइज है उसको हमें चार से डिवाइड करना है और यहाँ पर एक निशान डालना है। इसके बाद दो इंच हमें यहाँ मार्जिन ले लेना है। तो ये हमने यहाँ पर दो इंच मार्जिन लेके निशान डाल दिया। सेम ऐसे ही नीचे करना है, जितना भी आपका कमर साइज है कमर का निशान डालना है, दो इंच मार्जिन ले लेना है। इस तरह से ये हमने निशान डाल दिया। इसके बाद इधर साइड को एक लाइन ड्रॉ करेंगे। तो देखो इस तरह से यहाँ से यहाँ तक हमने एक लाइन ड्रॉ कर दिया है। सेम ऐसे ही इधर वाली लाइन में भी ड्रॉ कर देना है। तो ये हमारी मार्जिन कंप्लीट हो गई, इतना सब कंप्लीट हो गया हमारा। तो देखो फ्रेंड्स, अब ये फिटिंग डालने के बाद यहाँ पर हमको क्या करना है, शोल्डर भी डाउन करना हो तो शोल्डर हम गले के अकॉर्डिंग डाउन करते हैं। अगर ज़्यादा लेंथ में होता है तो हम अपने गले साइड से इस तरह से शोल्डर डाउन करते हैं। अगर हमारा जैसे गला शॉर्ट होता है, ज़्यादा लेंथ में नहीं होता है, तो हम इधर साइड को ऐसे हाफ इंच लेते हैं, ठीक है, इस तरह से डाउन करते हैं। अब आती है बात हमारी मेन पॉइंट पे, जिसके लिए हम ये वीडियो बना रहे हैं, जो हमारा शोल्डर डाउन होता है सबसे पहले। तो देखो यहाँ पर अब मैं बताती हूँ कि आपको डेढ़ इंच पर निशान लगाना है, ठीक है। और जो मैंने पहले वाले वीडियो में बताया था तो ये लाइन आपको दो इंच पर लेनी है। तो सबसे फर्स्ट वीडियो थी इसलिए मैंने आपको दो इंच पर बताया था। तो यहाँ पर देखो जब हम सिलाई लगाते हैं ब्लाउज़ पर, जब तो जैसे हम सोल वो शोल्डर पर यहाँ पर गोलाई पे हमारी स्लीव्स लगती है, है ना। तो जब हम बिगनर्स होते हैं तो वहाँ पर हम लोग कपड़ा क्या करते हैं, ज़्यादा ले लेते हैं। सिलाई में हम लोग ज़्यादा कपड़ा लेते हैं क्योंकि हम बिगनर्स होते हैं तो हम मतलब हमें इतना एक्सपीरियंस नहीं होता है, ना ही इतना ज़्यादा हम सिलाई करते हैं कि हम वहाँ पर बिल्कुल हाफ इंच ही लें, उससे ज़्यादा ना लें, वहाँ पर हमारा कपड़ा ज़्यादा चला जाता है। तो आप बिगनर्स हो, क्लास वन देख रहे हो तो बिगनर्स ही हो, तो उसके लिए आपने दो इंच पर निशान लगाया। अगर आपने यहाँ पर ज़्यादा सिलाई लगा दी तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपके ब्लाउज़ में। अगर आपने मान लो अगर आपने यहाँ पर डेढ़ इंच पर लगाया, उसके बाद आप यहाँ से कपड़ा ज़्यादा ले लोगे तो फिर यहाँ पर आपके खिंचाव आ जाएगा, जो आपका सीना साइज होगा ना, यहाँ पर आपके खिंचाव आ जाएगा। इसलिए आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर अगर बिगनर्स हो, पहली बार ब्लाउज़ बना रहे हो तो उसके लिए आपको दो इंच पर से निशान लगाना है। जब आप पहला ब्लाउज़ बनाना सीख जाओगे फिर आपको सारा कुछ पता हो जाएगा कितने पे सिलाई लगती है, क्या लगता है। उसके बाद आप अच्छी फिनिशिंग देने के लिए फिर यहाँ पर आप डेढ़ इंच पर आ सकते हो, ठीक है, वैसे ठीक है। और एक केस में आपको यहाँ पर दो इंच लेना है, जैसे आप बहुत ज़्यादा हेल्दी लेडीज़ का बना रहे हो तो फिर आपको यहाँ पर डेढ़ इंच पर से निशान कभी नहीं लगाना है, चाहे जितना आप बिगनर्स हो या नहीं हो। तो यहाँ पर आपको दो इंच पर से ही निशान लगाना है। जैसे आप चालीस साइज के ऊपर का ब्लाउज़ बना रहे हो तो फिर आप यहाँ पर दो इंच पर से गोलाई करिएगा, ठीक है। तो I hope आपको यहाँ पर अच्छे से क्लियर हो रहा होगा।
और फिर जितना आपने लिया उसमें से हाफ इंच प्लस माइनस कर दीजिएगा फ्रंट पार्ट के लिए। मान लो आपने डेढ़ इंच लिया है तो डेढ़ इंच में हाफ इंच फ्रंट पार्ट के लिए माइनस करेंगे तो आएगा एक इंच। अगर आपने दो इंच लिया है तो आप हाफ इंच माइनस करोगे तो आएगा डेढ़ इंच। इस तरह से यहाँ पर गोलाई करनी होती है। तो बस यहाँ पर हम ऐसे गोलाई कर देते हैं इस तरह से, ये हमने यहाँ पर गोलाई कर लिया। तो आई होप आपका ये वाला कन्फ्यूज़न दूर हो गया होगा, जो मैंने यहाँ पर पहला, जो आपका पहला कमेंट था तो वो कन्फ्यूज़न मैंने आपका दूर कर दिया, ठीक है। अगर आपको फिर भी समझ में नहीं आता है आप अपना फीडबैक प्लीज़ कमेंट के माध्यम से दे देना मुझे, ठीक है। अब हम यहाँ पर टक्स डालेंगे तो टक्स के लिए सबसे पहले हम बस्ट पॉइंट का निशान लगाते हैं। तो यहाँ से अपना शोल्डर मतलब ऊपर से अपना इंची टेप रखेंगे, नीचे की साइड को अपना यहाँ पर एक निशान डालेंगे। तो बस्ट पॉइंट का हम सबसे पहले निशान डालेंगे। मान लो यहाँ पर हमने साढ़े दस इंच लिया। अब हम क्या करेंगे, उसी निशान से डेढ़ डेढ़ इंच छोड़ते हुए हम यहाँ पर टक्स के निशान डालेंगे। एक टक्स हमारा ये हो गया और दूसरा टक्स हमें नीचे की साइड भी डालना है तो डेढ़ इंच ये डालेंगे। और एक टक्स हमें इधर साइड डालना है तो ये भी हमें डेढ़ इंच छोड़ते हुए ऐसे टक्स के निशान डालने हैं। तो ये तीन टक्स हो गए। अब जो चौथे वाले टक्स, तो तीनों टक्स में तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, डेढ़ डेढ़ इंच पर ही डालना है। अब जो चौथा टक्स इधर साइड वाला डलता है, इसी में आपने कमेंट किया हुआ है, तो इसमें हमको करना क्या होता है, देखो यहाँ पर भी आप दो इंच पर से, मैंने पहली वीडियो में बताया था कि आप यहाँ पर दो इंच पर से छोड़ के लीजिएगा, ठीक है। और अब मैं बताती हूँ कि आप यहाँ पर डेढ़ इंच भी कर सकते हो, यहाँ से आप इसको भी डेढ़ इंच पर ही छोड़ सकते हो, यानी कि चारों को डेढ़ डेढ़ इंच छोड़ते हुए टक्स के निशान लगा लेना है। जो बस्ट पॉइंट है उससे डेढ़ डेढ़ इंच हम छोड़ेंगे। तो यहाँ पर बात हमारी ये आती है कि आपने पहले वहाँ पे डेढ़ इंच बताया और यहाँ पर दो इंच बताया इस तरह से। तो देखो यहाँ पर दो इंच और डेढ़ इंच हाफ इंच का इतना ज़्यादा मैटर नहीं करता है कि यहाँ पर, बट लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा हेल्दी लेडीज़ का बना रहे हो तब आप यहाँ पर दो इंच ही छोड़ के लगाइएगा। अगर नॉर्मल साइज़ का ब्लाउज़ है तो आप डेढ़ डेढ़ इंच छोड़ सकते हो, यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है आपके ब्लाउज़ में। तो बस फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में इतना ही। मैंने आपका जो कमेंट आपने किया था उसके लिए वीडियो मैंने बनाया हुआ है। सॉरी मैंने थोड़ा सा लेट वीडियो डाल रही हूँ क्योंकि मेरे पास मतलब टाइम था नहीं भी था, क्योंकि मैं थोड़ा सा बिज़ी थी इस टाइम पे, बट मैं बहुत कोशिश कर रही थी कि आपकी वीडियो जाए जाए। तो आज मुझे फाइनली टाइम मिला है और आपकी वीडियो मैंने बना दी है। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं हम लोग किसी न्यू वीडियो के साथ में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।